गुड मॉर्निंग स्टुडेंट स्वागत है अमारे यूट्यूब चैनल राइटिक में और यदि आप इस चैनल पर नए है तो प्लीज अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी लाइक सेर और कॉमेंट भी करना अगर आपको कुछ पर सेंट ये वीडियो अच्छा लगता ह है तो इसमें हम आज 12th accountancy के chapter नमबर दो के question जो कुछ बचे हुए थे मिसलेनियस question वो मैं आपको समझाने की कोशिस करता हूं देखिए यहां एक question है हमारे पास STW and X are partner sharing profit in the ratio 4 ratio 3 ratio 2 ratio 1 X is given a guarantee that his share profit in any given year would be रुपए 8000 कि उसका guarantee दी गई कि उसका इस्सा किसका X का 8000 से कम नहीं होगा deficiency if any would be born by the other partners equally अगर कोई कमी रहेगी तो उसे सभी बाकी के सांज़ेदार equally उठाएंगे the profit for the year ended 31 March 2014 31 March 2014 की साल को समाप तोने वाले साल कून के लाव थे रुपए 65,000 pass necessary journal entry in the books of firm फरम की पुस्त को में necessary journal entry करके आपको दिखाने हैं तो पहली entry क्या होगी profit and losses account debit 65,000 to profit and loss appropriation account जो लाव थे हमने वो लाव आनी समायोजन खाते में ट्रांसफर कर दी लाव आनी समायोजन खाते में वो डिवाइड करके पार्टनर्स के capital account में ट्रांसफर कर देंगे profit and loss appropriation account debit 65,000 to S capital account 25,500 to T's capital account 19,000 to W's capital account 12,500 और to X capital account 18,000 और नहीं चलिए profit distribution in the ratio 4 ratio 3 ratio 2 हमने इन लावों को कैसे बाट दिया 4 ratio 3 ratio 2 लेकिन अगर आम इन पैस 6,000 को 4 ratio 3 ratio 2 ratio 1 में बाटेंगे तो यह लाव नहीं आती लाव कुछ और आते हैं हम अरे जी लाव उठाएं आने उठाएं आपको 8,000 जरूर देंगे तो देखिए इसके लिए हम working note बनाएंगे और working note में एक बनाएंगे profit and loss appropriation account उसमें लिखेंगे profit and loss account 65,000 मिले profit and loss account से और इस साइड का जोड profit and loss account यहां हम लिखेंगे 2S capital account और देखिए S के इससे कितने ल लाव थे 65,000 इनका लाव वाजन उन्हों पात कितना है 4 ratio, 3 ratio, 2 ratio, 1 तो इसको हम बाट के लिख देंगे गुणा में 4 divided by 100 यानिक 65,000 की और हम 6 की गुणा करेंगे 65,000 की और 6 की गुणा करेंगे तो हमारे लाव आएंगे 26,000 तो हमने 2S capital कितना लिख दिया 26,000 उसके बाद हम इसमें या गुणा कितने से कर देंगे 3 से तो इसके आजाएंगे 19,500 और 2W के कितने आजाएंगे 2 से गुणा कर देंगे 13,000 और जो last X उसका एक से गुणा होगा तो कितने आ जाएगा 65 लेकिन देखे T के S के इससे आए 26,000, T के 19,500 डवल के 13,000 और इसके X के 6,500 लेकिन X को तो guarantee दी गई है कि हम आपको कम से कम कितने देंगे आठ हजार इसके आठ हजार के लिए कितने रूप और चाहिए पंदरासो जिनको तीनों पार्टनर उठाएंगे S, T और W कितना equally बराबर बराबर कितने 500 तो यहां लिखे लेस ट्रांसफर टू X S ने X को कितने दे दिये 500 गटाके लिखे दिया 25,500 T ने कितना दे दिया लेस ट्रांसफर टू X 500 इसके 500 गटाके लिखे दिया 19,000, 19,500 में से W ने कितना दे दिया 500 इसके लिखे दिया 12,500 यहां एड कर देंगे from S, from T, from W तिन्हों ने 5500 दिये और इसके कितने पूरी हो गई 8000 क्योंकि इसको गारंटी दी गई थी वो जर्नल एंट्री या लिख इसलिए ही आए यानि इसका रेश्यो के गोर्डिंग 26000 आये था सभी के 5500 कम करके 15500 इसमें जोड़ दिये ताकि इसकी मिनिमाम गारंटी पूरी हो गई और उसके लिए हमने एक एंट्री भी लिखे है S. Capital Account Debit 5000 T. Capital Account Debit 500 S. Capital Account Debit 500 W. Capital Account Debit 500 X. Capital Account 15500 के जो 15500 कम थे इन सभी ने 5500 से दे दिये ताकि उसकी मिनिमाम गारंटी 8000 की पूरी हो जाए उसके बाद Question No. 48 है X and Y are partner in a firm Sharing Profit in the ratio of 3 ratio 1 On 142004 They decide to admit Z for 1 6th share in the profit With a minimum guarantee amount of रुपे 1 लाख पर है यानि कि उन्होंने Z को 1 बटे 6 इससे के लिए partner बनाए और उसे guarantee दी कि भाई तेरे लाब 1 लाख से कम नहीं होने Any deficiency arising on the account Sell B meet by X अगर कोई भी कमी रहेगी तो उसकी छती पूर्ती कोण करेगा दोनों नहीं करेंगा X और Y केवल कोण करेगा X The profit for the year ended March 31 2005 The profit for the year ended March 31 2005 Amounted to रुपे 4 लाख 80,000 Prepare Profit and Loss Appropriation Account कि लाब उस साल खतम हुई 31 मार्ज 2005 को तो लाब कितने होई 4 लाख 80,000 पहले तो इन 4 लाख 80,000 को तीनों पार्टनर में X, Y और Z में बाट के देखेंगे कि कि कितने आते हैं हमने यहां लिखा Profit and Loss Appropriation Account Debit, Credit, Particulars रुपे, Particulars रुपे हमने यहां लिखा By Profit and Loss Account 4 लाख 80,000 इस साट टोटल कर दिया 4 लाख 80,000 उसके बाद यहां लिखेंगे 2 Profit Transferred 2 X Capital Account, Y's Capital Account और Z's Capital Account इस 4 लाख 80,000 को अम X, Y और Z के Ratio में बाट देंगे Ratio का है यहां तो Ratio लिखे 3 Ratio 1 के वल 2 का, तीसरी का तो पता ही नहीं 1 बटे 6 तो इसके लिए हम New Ratio निका लेंगे सबसे पहले Working Note में चलिए आप लिखेंगे Total Share Latest Total Share कितना है? 1 Z Share Z को कितना देना? 1 बटे 6 उसको तो कैके अडिमिट किया गया कि वह तेरे को कितना देंगे? 1 बटे 6 यह लिख आउपर 1 बटे 6 उसको 1 बटे 6 दे दिया Remaining Share कितना? 1 में से 1 अप उन 6 घटाएंगे कितना बच जाएगा? 5 बच जाएगा 5 बच जाएगा? 5 बच जाएगा वाइज न्यू से एड़ 5 बटे 6 का यानि multiply by उसका इससा वाई का इससा कितना था? 1 बटे 4 इनका जोड 1 बटे 4 आगा 5 बटे 24 न्यू रेशियो कितना आया? न्यू रेशियो आया? 15 बटे 24 रेशियो 5 बटे 24 रेशियो 1 रेशियो एक बटे 6 25, 5 रेशियो 5 रेशियो इसमें आप उसमें हम परफित को बाटेंगे प्रोफित कितना था? हमारा देखे प्रोफित हमारा था 4,80,000 उसमें यह नाम है जो जो भी नाम है जैड एकसा कितना आएगा multiply by 15 divide by इन तीन न का जोड़ कितना है? 24, 24 से काट देंगे 24 दूनी 48 उपर आ गया है 20,000, 20,000 की और 15 की गुणा करते हैं तो कितना आ जाता है उसका इसा 15 दूनी 30 तीन लाख, अगर आप Y का इसा निकालेंगे तो यहां 15 की जगे 5 से गुणा करते हैं पांथ से कुना करेंगे तो y का इसा कितने आ जाएगा एक लाग तो यहाँ कितना है फॉर निच्छे लास्ट में देखे इसका इसा फॉर तो यहां लिख देंगे X के सामने X capital account तीन लाख less transfer to Z इसने Z को कितने दिये 20,000 इसके लाब 20,000 कम करके कितने कर दिये 2,8,000 Y पर कोई परवाव नहीं पड़ेगा 1,00,000 और Z का क्या लिखेंगे Z's capital account 8,000 add from X X ने कितने दिये 20,000 और अब इसके भी कितने बने एक लाग इस पर कर ये लाग बाटे जाएंगे ये क्यूस्टिन है एक क्यूस्टिन वह देखिया क्यूस्टिन नमबर 49 बहुत अच्छा क्यूस्टिन है मैंने पूरा सोल करके रखा नहीं ताकि आप पुछ कर पाएं थोड़ा से इसलिए रखेंगे देखिये राम, मोहन, एंड सो अनवर पार्टनर तीन वैक्ति पार्टनर ने राम, मोहन, सो अनवर पार्टनर दे अडमिट राकेस है जे पार्टनर और गारंटीड देट इस शेयर ओफ प्रोफिट सेयल नोट भी लेस देन सेवन्टी थाउजेंट उसने क्या गाए? राकेस को एक नवर पार्टनर बना लिया और उसको गारंटी दी गई कि वह तेरा हिस्सा कभी भी सत्तर अजार से कम नहीं देंगा और उसमें लाफ जो बाटे जाएंगे सबसे पहले हम लिखेंगे टोटन प्रोफिट कितन包括 च्यारला इसको बाटना है, राम सेयर इन प्रोफिट राम का इसा कितना इस रेशियो बाटन आ, 4 रेशियो, 3 रेशियो, 2 रेशियो, 1 तो च्यारला गुणा में 4 उसका इसा ये, बटे इनका टोटल, इनका 4, 3, 6, 4, 3, 7, 7, 2, 9, 10 है, च्यार बटे 10 लिखे, 1,0 स 1,0, कट की 40, के चैयर की गुणा कर इसके इससे कितने आए 1,60,000, उसके बाद लिखेंगे small share, fund motions का कितना आए 8400, गुणा में इसका इससा 3 deeper इनकर jod 10, 10, 101 10 कट की चैयर तीय भारा, 1,20,000, उसके बाद लिखेंगे sons share in profit, son का इससा कितना आए 4,00,ुणा में दो दस क्योंकि उसका इसा कितने है देखी ऊपर दो बटई हीनका टोटल दो बटए दस एक जीरो सेक जीरो उसका आगया अस्थी अजार उसके बाद राके शेर इन प्रोफिट राके आप देखिये उसको तो गारंटी दी गई है किसको राके, इसको कम से कम कितने मिलें है intéress us तो देखिए किस ने दिये गारेंटी, the admit raqus is a partner, guarantee that is share of profit, sell not to be less than 70,000, profit are to be share in the ratio of 4 ratio, 3 ratio, 2 ratio, 1, if the profit over charge is a prepared statement showing the distribution, तो देखिए इसमें ये clearly नहीं कहा गया है कि उसको के जो इससे कम रहेंगे, उनको कोण पूरा करेगा, कोण पूरा नहीं करेगा, तो कोण पूरे करेंगे, सबी पूरे करेंगे, सबी टोटल उसके कितने रुपए कम रहेंगे, 30,000, 30,000 कम रहेंगे, उससे कोण पूरे तो यह तिन्नों करेंगे इनको बाट देंगे चार और तीन साथ और दो नो तो यह नो से तो पूरा कटने वाड़ा भी नहीं है कि देखै इस में यह 30,000 इसमें नहीं बटेगा इस नुमेरिकल में फ़क्ते मिलिखा? जाना था जो भी deficiency रहेगी जो भी कमी रहेगी उसे राम और मोहन share करेंगे किस में two ratio one में किस ratio में share करेंगे two ratio one में अब उस गाट्य को उठाएंगे तो two ratio one में बाटेंगे multiply by two divide by three यानि 10,000 यानि जो 20,000 रुपए तो उठाएगा राम और जो बच गए 10,000 उसे उठाएगा मोहन तो यहां लिखेंगे less due to rakes को यह कितना देगा 20,000 तो इस के लाब कितने हो अब गटकर एक लाख है 40,000 और यह लिखेंगे less due to rakes और यह rakes को कितना देगा 10,000 इसके अब लाब गटकर हो जाएगे एक लाख है 10,000 और इसमें जोड़ देंगे एक वैक्ती ने दिए इसे 20,000 और दूसरे ने दिए इसे 10,000 आप इसके total कितने हो गए 17,000 इस पर कार करना था यह question यह मैंने इसलिए किया आपके सामने जो गलती भी आपके सामने पहले भी correction कर सकता था कि आपको कुछ समझ में आए उससे आगे है आप एक question last है वो उसके बाद यह chapter complete हो जाते है और नए chapter के लिए सभी question के लिए प्लीज हमारे चैनल को subscribe कर दीज 20,000 पर एननम यानि वसालाना salary लेता है 20,000 पला से commission of 10% और 10% commission लेता है of the profit after receiving after charging is salary and commission और एक बटे और यानि कि या या तो पहला लेता है या दूसरा 16 of the profit of the firm whichever is the larger या तो वो 20,000 रुपर पसालाना salary और 10% लाबों में commission लेगा या लाबों में एक बटे 6 इसाले का जो दोनों में से ज़्यादा है Any access of the later over the former received by R is under the partnership to be born by P&Q in the ratio of 3 ratio to the profit for the year ended 31 March 2012 came to Rs.3,85,000 after charging our salary या सपस्ट क्या गया है अगर वो एक गया तो क्या लेता है उसके दो विकल्प पहला विकल्प क्या है salary plus commission और B विकल्प उसके पास क्या है 1,6 share in profit और इसमें सपस्ट का गया अगर उसका दूसरा से जो ज़्यादा होगा वो लेगा लेकिन अगर पहले कि तुल्ला में दूसरा विकल्प ज़्यादा होगा तो यह जो जितना यह ज़्यादा होगा उसको कौन उठाएंगे P and Q उठाएंगे किस ratio में 3 ratio 2 में उसला उसको उठाएंगे तो हमने लिखा profit and loss, appropriation account, debit, credit, particulars, रुपए, particulars, रुपए, by profit and loss account 3,85,000, add, our salary, our salary की salary कितनी है, 20,000, total, यानि कि salary देने के बाद के लाब ते हमें कौन से चाहिए salary के, पहले के, तो जो total है वो आ जाएगा आपका 4,5,000, और इस side का total कितना आ गया, 4,5,000, अब इन working note करेंगे पहले तो हम यह देखेंगे कि वो कौन से विकल्प को चुनाव करता है, पहले विकल्प है, profit before our salary, our की salary देने से पहले लाब कितनी है, 4,5,000, less our salary कितनी, 20,000, कितनी है, 3,5,000, less our commission, our commission कितनी है, 3,5,000, गुणा, 10 बटे, 100 अना चाहिए था अगर before लिखा हो, लेकिन इसमें ल 25,000, रुपए कि आ जाएगा, उसका commission, total इसमें से 35,000, गुणा, देंगे, remaining profit, लाब कितने बचे हमारे पास, 35,000, 903,50,000, आ रहा है, पास लाब बचे गए, उसकी salary और commission देने के बाद, आब उसका दूसरा option देखेंगे, यानि दा 10, our as manager received, our as manager received, our manager होतों से कितने मिलेंगे 20,000, salary plus 35,000, commission, total रुपए मिलेंगे, 35,000, अब दूसरा विकल्प देखें, C as a partners received, C एक partner के रूप में कितने रूपए प्राप्ट करता है, 6,750, 67,000, 66,500, कैसे 4,500,000 टोटल प्रोफिट था, इसका एक बटे च्छे निकालेंगे, 66,500, access received by rakes, एक कल्प की तुल्ला में, बीवी कल्प में कितने जदा ले रहे, 12,500, कि वैसे उसे मिल रहे थे 55,000, और उसे अब मिल रहे, 66,500, कितने रूपए जदा ले रहे, 12,500, will deducting from P and Q in 3 ratio 2, इसको 12,500 को P and Q उठाएंगे, किस ratio में 3 ratio 2 में, अब चलिए profit and loss appropriation account में, देखिए profit and loss appropriation account में क्या लिखेंगे, 2 P's capital account P को कितने लाब मिलेंगे, 3,500,000, यानि उसकी salary और commission देने के बाद, जो लाब थे, 3,500,000, उसमें से उनका इस्सा, वो लाबों को बाटते है, 4 ratio 3 में, तो कितना आ जाएगा, 4 बटे 7 और 3 बटे 7, उनके इससे आएंगे, आपके, 4 बटे 7 और 3 बटे 7, जो 4 बटे 7 और 3 बटे 7 उनके इससे आएं, यहां हमने कर दिया, 3,500,000 का 4 बटे 7, 4 बटे 7 कितना आएगा, 7 से बाग देंगे, 7, 5, 35 और 5 चोक पीश, कितने रूपए आ गए, 2,00, यह रूपए आ गए, 2,00, रूपए 2,00, ठीक है, 2 cows capital कितना आएगा, 3,500,000 का 3 बटे 7, क्योंकि उसका इस है, 3 बटे 7, 3 बटे 7, 3 बटे 7 कितना आजाएगा, 1,50,000, और 2 R's capital, R की capital कितनी आएगी, 4,500,000 का 1 बटे 6, यह यह रूपए 6,000, जो अच्छा भी कलप है, वो लेगा, लेकिन बताया था, यह कितना नाम कितने जादा ले रहा, 12,500, उन्हें क 5,000, तो, उसके लिए आप लिखेंगे, less, PKM से गटा देंगे, due to R को वज़े से कितने कम हो रहें, 67,000, और TKM लिखेंगे, less, due to R, R के वज़े से कितने कम हो रहें, 5000, इसके 7,500, गटा के लिखेंगे, 1,25,000, और इसके लिखेंगे, 1,45,000, टोटल करतेंगे, इसका भी टो और 4,500,000, ये क्यूस्चन थे, इसके साथ हमने चैप्टर नमबर सेकंड के, यानि पार्टनर्सी, फंडामेंटल के सारे क्यूस्चन लगब करवा दिये, अब उसके बाद हमारा नया चैप्टर सरू करेंगे, चैप्टर नमबर 3, जो किसका है, गुड़ विल का, उसके लि वीडियो आप देखते रहें, थेंक्यू